कि जो भी सरकार दिल्ली के लोग चुनते हैं, जनता सुप्रीम है, दिल्ली की जनता सुप्रीम है, उस सरकार को काम करने का अधिकार होना चाहिए।
नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले तमाम विपक्षी पार्टियों का एकजुट होना और भारतीय जनता पार्टी का एक तरफ से समुदाय के नाम पर हमला करना, ये साफ तौर पर दर्शाता है कि 2024 में किसकी सरकार बनेगी और किसकी सरकार ना बनने की कगार पर पहुंचने वाली है। अब ऐसे में तमाम राज्यों की बात की जाए तो बिहार है, उत्तर प्रदेश है, कर्नाटक है, राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, मणिपुर है, जहां पर आगजनी हो रही है और जहां पर भारतीय जनता पार्टी अभी भी उस आगजनी पर काबू नहीं कर पाई है। तो वहीं दूसरी तरफ दिल्ली है। राजधानी दिल्ली की बात की जाए तो दिल्ली में भी भारतीय जनता पार्टी अभी तक अपनी सत्ता कायम नहीं रख पाई है। तीन बार मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल चुने जा चुके हैं। तीन बार के बाद एमसीडी चुनाव में भी आम आदमी पार्टी की जीत होती है। यहाँ पर साफ तौर पर हर जगह से दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी का सुपड़ा साफ हो जाता है। ऐसे में देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है दिल्ली को जीतना। दिल्ली जीतने के लिए चाहिए मेहनत और दिल्ली जीतने के लिए चाहिए कुछ झूठ फैलाना और कुछ आरोपों में आम आदमी पार्टी को फंसाना, और वही काम यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी करती हुई नजर आ रही है। जैसे कि जो पूरा मामला अभी तक चलता हुआ नजर आ रहा है और इस मामले पर अभी भी स्पष्टीकरण नहीं दिया जा रहा है और ना ही कोई फैसला सुनाया जा रहा है। तो ऐसे में देखा जाए ये मामला होता है अधिकारों को लेकर। राजधानी दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार है और उनके पास जो अधिकार है उनका फैसला लेने का हक अरविंद केजरीवाल के पास है। लेकिन ये बात हजम भारतीय जनता पार्टी को इसलिए नहीं हो रही है क्योंकि अगर अरविंद केजरीवाल के पास तमाम अधिकार पहुंच जाएंगे तो यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी का एक तरीके से जीतना नामुमकिन हो जाएगा और दिल्ली में अपनी सत्ता कायम करना भी काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। इसलिए भारतीय जनता पार्टी की तरफ से इन अधिकारों के खिलाफ एक अध्यादेश लाया जाता है। वो अध्यादेश जो संसद में पेश किया जाएगा, वो अध्यादेश जो यहाँ पर, अ, संसद में पेश करते हुए भारतीय जनता पार्टी यहाँ पर ये दिखाने की कोशिश करेगी कि अरविंद केजरीवाल ने जानबूझकर एलजी से अधिकार छीने हैं। अब ये पूरा मामला यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में उठता है तो उसके बाद ही यहाँ पर संज्ञान लिया जाता है।
सुप्रीम कोर्ट में इस मामले के उठने के बाद ही यहाँ पर साफ तौर पर दिखाई देता है कि अरविंद केजरीवाल के अधिकारों को छीनने का काम उपराज्यपाल ने किया था। तो वैसे में उपराज्यपाल केंद्र सरकार के इशारों पर काम कर रहा है, गृह मंत्री अमित शाह के इशारों पर काम करते हुए वी के सक्सेना नजर आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जब भी उपराज्यपाल की बात आती है तो आम आदमी पार्टी से क्यों टकराव की स्थिति होती है, क्यों आपसी सहमति नहीं दिखाई देती है? क्योंकि यहाँ पर केंद्र सरकार के अधीन वो काम करते हैं और अरविंद केजरीवाल अपने तहत यहाँ पर काम करती हुई नजर आती है। अब ऐसे में अधिकारों में जो बहस छिड़ी थी, सुप्रीम कोर्ट आम आदमी पार्टी के हक में फैसला सुना देते हैं, उपराज्यपाल को फटकार भी लगाई जाती है और साफ तौर पर यह कहा जाता है आपके पास मात्र तीन अधिकार हैं, उन्हीं तक आप सीमित रहिए और अरविंद केजरीवाल के कामों में दखल अंदाजी मत करिए, ना ही उनकी फाइलों को रोकिए, ना ही यहाँ पर उनकी फाइलों को आगे जाने से या कोई सिग्नेचर करने से वंचित मत रखिए। लेकिन उसके बावजूद यहाँ पर देखा जाता है कई योजनाएं, मुफ्त बिजली की योजना, बस फ्री वाली योजना, तमाम और योजनाओं को यहाँ पर उपराज्यपाल रोकते हुए नजर आते हैं, जिसको लेकर खुद साफ तौर पर अरविंद केजरीवाल खुलासा करते हैं। अब ऐसे में उपराज्यपाल ज्यादा कुछ नहीं कर पा रहे हैं तो केंद्र सरकार एक अध्यादेश जारी कर देती है और ये कहती है कि संसद में इस अध्यादेश को जारी किया जाएगा और अरविंद केजरीवाल के खिलाफ हल्ला बोला जाएगा। लेकिन अरविंद केजरीवाल ने साफ तौर पर यह कह दिया है कि वो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में भी जीतेंगे और संसद में भी जीतते हुए नजर आएंगे, क्योंकि तमाम विपक्षी पार्टियों का समर्थन उन्हें मिल रहा है। और ऐसे में अध्यादेश के खिलाफ यहाँ पर आम आदमी पार्टी तो उतर रही है, लेकिन इसी अध्यादेश के खिलाफ राष्ट्रपति मोहर लगाती हुई नजर आएगी। यहाँ पर आपको बता दें कि राष्ट्रपति की भी बात की जा रही है कि अगर संसद में ये अध्यादेश पारित होता है तो ऐसे में उस पर फैसला लेने का हक कि यहाँ पर क्या सही है क्या गलत है, इसमें राष्ट्रपति का काम भी होता है। अब ऐसे में देखा जाए तो अगर संसद में पेश होगा और उपराज्यपाल की बात की जाए, अगर सीधे तौर पर वो फंसते हुए नजर आते हैं तो राष्ट्रपति को इस्तीफा वो भी सौंपते हुए नजर आएंगे। प्रधानमंत्री की तो बात है ही, लेकिन उपराज्यपाल की भी बात साफ तौर पर नजर आ रही है। लेकिन उससे पहले एक रिपोर्ट पर नजर डालिए जिसमें अरविंद केजरीवाल कई खुलासे यहां पर करते हुए नजर आ रहे हैं और सीधे तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की साजिशों को बता रहे हैं किस तरीके से वो दिल्ली में यहां पर पैर पसारना चाहते हैं। क्या कुछ कह रहे हैं अरविंद केजरीवाल, देखिए इस रिपोर्ट में।
दोस्तों, 11 मई, आज 11 जून है, आज से एक महीने पहले 11 मई को देश की सर्वोच्च अदालत, सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट की भी कॉन्स्टिट्यूशन बेंच, उसने आदेश पारित किया दिल्ली के लोगों के हक में।
और उसके आठ दिन के बाद, एक हफ्ते के बाद 19 मई को देश के प्रधानमंत्री ने सुप्रीम कोर्ट के आदेश को खारिज कर दिया। दोस्तों, देश की सबसे बड़ी अदालत के, देश के सबसे बड़ी अदालत के फैसले को प्रधानमंत्री ने खारिज कर दिया। प्रधानमंत्री कहते हैं मैं सुप्रीम कोर्ट को नहीं मानता। देश के प्रधानमंत्री कहते हैं मैं सुप्रीम कोर्ट को नहीं मानता। 75 साल के भारत के इतिहास में पहली बार एक प्रधानमंत्री आया है जो कहता है मैं सुप्रीम कोर्ट को नहीं मानता। पूरे देश के लोग स्तब्ध हैं, पूरे देश के लोगों को यकीन नहीं हो रहा, इतना अहंकारी प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री को इतना अहंकार। प्रधानमंत्री कहता है मैं सुप्रीम कोर्ट को नहीं मानता। देश के गली गली में चर्चा हो रही है, घर घर में चर्चा हो रही है, ये मोदी जी को क्या हो गया, इतना अहंकार हो गया इनको, इतना अहंकार हो गया इनको। दोस्तों, देश के अंदर अब जनतंत्र खत्म हो रहा है, इसी को तानाशाही कहते हैं। जब देश का प्रधानमंत्री कहता है मैं सुप्रीम कोर्ट को नहीं मानता, इसी को तानाशाही कहते हैं, इसी को हिटलर शाही कहते हैं, जनतंत्र खत्म होना कहते हैं। मैं बताना चाहता हूं आखिर इस सुप्रीम कोर्ट के आदेश में ऐसा क्या है, सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा क्या कह दिया कि प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं कि मैं सुप्रीम कोर्ट के आदेश को नहीं मानता। सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश में बोला कि भारत एक जनतंत्र है, भारत में जनता सुप्रीम है, जनता अपनी सरकार चुनती है, उस सरकार को जनता के काम करने का पूरा अधिकार होना चाहिए। दिल्ली में भी लोग सरकार चुनते हैं, दिल्ली की सरकार को भी, जिस भी सरकार को दिल्ली के लोग चुनते हैं, चाहे इस पार्टी की सरकार हो चाहे उस पार्टी की सरकार हो, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो भी सरकार दिल्ली के लोग चुनते हैं, जनता सुप्रीम है, दिल्ली की जनता सुप्रीम है, उस सरकार को काम करने का अधिकार होना चाहिए। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या सुप्रीम कोर्ट ने गलत बोला? क्या प्रधानमंत्री को सुप्रीम कोर्ट का आदेश मानना चाहिए? मोदी जी कहते हैं मैं सुप्रीम कोर्ट का आदेश नहीं मानता। मोदी जी ने अध्यादेश पारित कर दिया और सुप्रीम कोर्ट के आदेश को खारिज कर दिया।
मोदी जी का अध्यादेश क्या कहता है? प्रधानमंत्री जी ने ये जो अध्यादेश पारित किया, ये क्या कहता है? मोदी जी का अध्यादेश कहता है कि अब दिल्ली के अंदर जनतंत्र नहीं होगा, अब दिल्ली के अंदर तानाशाही चलेगी, अब दिल्ली के अंदर जनता सुप्रीम नहीं है, अब दिल्ली के अंदर एलजी सुप्रीम होगा। अब दिल्ली के अंदर चाहे जनता जिसको मर्जी वोट दे, चाहे जनता जिसकी मर्जी सरकार बनाए, प्रधानमंत्री जी कहते हैं सरकार तो मैं ही चलाऊंगा, मेरी तानाशाही चलेगी। अब जनता सुप्रीम नहीं है, जनता की नहीं चलेगी, जनता की सरकार की नहीं चलेगी। प्रधानमंत्री जी कहते हैं एलजी के जरिए मैं सरकार चलाऊंगा। 26 जनवरी 1950 को हमारे देश का संविधान लागू हुआ। बाबा साहब अंबेडकर ने संविधान बनाया। बाबा साहब अंबेडकर ने अपने संविधान में लिखा कि इस देश के अंदर जनतंत्र होगा, जनता सुप्रीम होगी। आज प्रधानमंत्री जी ने भारत के संविधान के परखच्चे उड़ा दिए। प्रधानमंत्री जी ने भारत का संविधान बदल दिया। प्रधानमंत्री जी कहते हैं अब जनता सुप्रीम नहीं होगी, अब एलजी सुप्रीम होगा। जनता सुप्रीम नहीं होगी, अब प्रधानमंत्री सुप्रीम होगा। प्रधानमंत्री जी कहते हैं अब दिल्ली की जनता की वोट की कोई कीमत नहीं होगी। यह तो सरासर अपमान है दिल्ली के लोगों का। प्रधानमंत्री जी कहते हैं दिल्ली की जनता जिसको मर्जी वोट दे, उस वोट की कोई कीमत नहीं है। दोस्तों, ये बीजेपी वाले रोज मेरा अपमान करते हैं, मेरे को गालियां देते हैं, गंदी गंदी गालियां देते हैं। मेरे को अपने मान और अपमान की कोई चिंता नहीं है, मैं कोई परवाह नहीं करता, मैं इनको वापस गाली नहीं देता, मेरे को गाली गलौज नहीं करनी आती, मेरे संस्कार नहीं सिखाते। मैं 24 घंटे अपने काम में व्यस्त रहता हूं, मेरे को काम से मतलब है। आप लोगों ने मेरे को इतना मौका दिया, इतनी जिम्मेदारी है, 24 घंटे काम करता हूं। ये लोग मेरे को जितनी मर्जी गाली दे लें, लेकिन इस बार इन लोगों ने आपका अपमान किया है, आपकी वोट की कीमत, आपका वोट का अपमान किया है। यह मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता, आपके अपमान को मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता, इसको किसी हालत में नहीं होने देंगे। दिल्ली के लोगों के वोट का जो इन्होंने अपमान किया है, मोदी जी ने तमाचा मारा है दिल्ली के लोगों को, इसको बर्दाश्त नहीं कर सकते। इसको ठीक करा के रहेंगे, इस अध्यादेश को खारिज करा के रहेंगे, सुप्रीम कोर्ट के आदेश को पालन करा के रहेंगे। करेंगे कि नहीं करेंगे?
मैं पूरे देश में घूम रहा हूं, हर राज्य के अंदर गया मैं। पिछले दिनों पूरे देश के अंदर घूम रहा हूं, सारी पार्टियों के नेताओं से मिला। मैं आपको दिल्ली के लोगों को बताना चाहता हूं, देश के सारे लोग आपके साथ हैं। आप ये मत समझना आप अकेले हो। 140 करोड़ लोग आपके साथ हैं। वेस्ट बंगाल के लोग आपके साथ हैं, तमिलनाडु के लोग आपके साथ हैं, केरला के लोग आपके साथ हैं, महाराष्ट्र के लोग आपके साथ हैं, बिहार के लोग आपके साथ हैं, उत्तर प्रदेश के लोग आपके साथ हैं, मध्य प्रदेश के लोग आपके साथ हैं। 140 करोड़ लोग मिलके इस अध्यादेश का विरोध करेंगे, जनतंत्र को बचाएंगे। दोस्तों।
सीधे तौर पर साफ है कि अगर अरविंद केजरीवाल सुप्रीम कोर्ट से जीतते हैं और संसद में भी जीतते हैं तो राष्ट्रपति को उपराज्यपाल वी के सक्सेना यहाँ पर अब अपना इस्तीफा सौंपते हुए नजर आएंगे, क्योंकि इस्तीफे के तहत ही यहाँ पर सब कुछ क्लियर हो जाएगा कि कौन सच बोल रहा है, कौन झूठ बोल रहा है। अब इस मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय है कि क्या अरविंद केजरीवाल के अधिकारों को छीनने का काम भारतीय जनता पार्टी इस अध्यादेश को जारी करके करना चाहती है, लेकिन क्या यहाँ पर राष्ट्रपति इस पूरे फैसले पर विराम लगाती हुई नजर आएंगी? क्या है आपकी राय, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।